तो देखिए गाइस, अगर आपने सिग्मा का गेम डाउनलोड कर लिया है बट डाउनलोड करने के बाद आपका गेम नहीं चल रहा है, डाउनलोड किया हुआ गेम आपका प्ले नहीं हो रहा है, लोडिंग ले रहा है, तो उस केस में आप इस प्रॉब्लम को किस तरीके से फिक्स कर सकते हो वो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को आप यहाँ पे पूरा ज़रूर देखिए। तो सिग्मा के अंदर काफ़ी सारे लोगों की दिक्कत आ रही है, तो उस सिचुएशन में आप लोडिंग अगर ले रहा है आपका जो गेम है तो किस तरीके से आप प्रॉब्लम फिक्स करोगे, कुछ तरीके से आप इस प्रॉब्लम को फिक्स करोगे। सबसे पहले क्या करना है आपको, यहाँ पर सेटिंग ओपन करनी है आपके फ़ोन की। यहाँ पर ऐप मैनेजर या फिर ऐप नोटिफिकेशन, एप्लीकेशन, अलग-अलग ऑप्शन के वो हो सकते हैं, इसके ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर इसके अंदर आएंगे। यहाँ पर आपके फ़ोन में जो जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर आपको मिल जाती है। इसे ऐप इन्फो भी कहा जाता है। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पर आपका जो सिग्मा वाला गेम है उसको ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपको सिग्मा को ढूंढ लेना है, ठीक है। जहाँ पर भी है हाँ सिग्मा, उसके ऊपर जस्ट आपको जो है क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आने के बाद इसका डाटा और कैच एक बार क्लियर करना है। क्लियर डाटा या फिर क्लियर स्टोरेज कर दीजिए और उसके बाद अपने गेम को फिर से ओपन करने की कोशिश कीजिए, लोडिंग की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। बाकी एक बार इंटरनेट कनेक्शन को चेक कीजिए, सही से इंटरनेट आपका काम कर रहा है। कभी-कभी इंटरनेट ना चलने की वजह से ये प्रॉब्लम ज़्यादातर आती है। अगर आपको लगता है इंटरनेट नहीं चल रहा है तो एक बार अपने फ़ोन को एरोप्लेन मोड पर या फिर ऑफलाइन मोड पर लगाकर चेक कीजिए, ठीक है। उसके अलावा भी अगर ये आ, बाद में आप इंटरनेट को ऑन कीजिए, फिर से सिग्मा के अंदर जाइए और चेक कीजिए, आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। बाकी अपडेट चेक कीजिए। अपडेट करने के लिए प्ले स्टोर पर ये गेम नहीं है, इसलिए आपको आ, कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पर आपको सिग्मा न्यू वर्जन लिख देना है, ठीक है। यहाँ पर आप सिग्मा न्यू वर्जन गेम का लिखेंगे तो यहाँ पर आपको जो है मिल जाएगी, ठीक है। सिग्मा एफ एफ इसे कहा जाता है, बट प्ले स्टोर पर ही अवेलेबल अभी तक हुई नहीं है, ठीक है। तो ये गेम बेसिकली अलग है। तो यहाँ से आप जो है इसे अपडेट कर सकते हैं। जैसे ही कोई नया अपडेट आपको यहाँ पर देखने को मिलता है तो यहाँ से आप जो है एक बार आ, किसी भी वेबसाइट के थ्रू एक बार इस गेम को अपडेट करवा लीजिए, ठीक है। इसके अलावा आपकी प्रॉब्लम जो है फिक्स हो जाएगी।